नमस्कार दोस्तों, JagguGyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। गाइस आज हम फिर से हाजिर हो गए आपके सामने एक और धमाकेदार वीडियो लेकर। दोस्तों हमारे जीवन में पैसों का बहुत बड़ा महत्व है, इसीलिए बोलते हैं कि पैसे बचा के रखना चाहिए, जिसे कि किसी भी मुसीबत के समय में काम आ सके। क्योंकि कोई बीमारी या परेशानी बता के नहीं आती, उस समय हमारे पास पैसे नहीं होते तो हमें बहुत बड़ी मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों अगर कहीं पर अचानक से हमारे जीवन में मुसीबत आ जाए तो हमारे पास तीन रास्ते होते हैं। पहला है हमें पैसे बचा के रखना चाहिए जो हमें मुसीबत के समय में काम आए। दूसरा है किसी रिश्तेदार या दोस्त से उधार लेना या बैंक से लोन लेना। लेकिन ज़्यादातर दोस्त सिर्फ अपने अच्छे वक्त में काम आते हैं, बुरे वक्त में कोई काम नहीं आता। और बैंक से लोन इतनी आसानी से नहीं मिलता। इसके लिए हमारे पास कोई अच्छा इनकम का सोर्स होना चाहिए या हमारे पास कोई ऐसी चीज़ होनी चाहिए जो हम बैंक के पास गिरवी रख सके, तो ही हमें बैंक लोन देती है। और तीसरा रास्ता है donation या क्राउड फंडिंग। तो दोस्तों अगर हमने पैसे बचा के नहीं रखे तो हमें मुसीबत के समय में जो काम आएगा वो है donation या क्राउड फंडिंग। दोस्तों क्राउड फंडिंग का मतलब होता है भीड़ द्वारा एकत्रित किए गए हुए पैसे। इसे थोड़े बारीकी से समझे तो अगर मान लीजिए किसी को एक लाख रुपए की ज़रूरत है तो उसको एक लाख रुपया कोई एक इंसान या दो इंसान तो नहीं दे सकते, क्योंकि वो पॉसिबल ही नहीं है। और अगर दे भी देते हैं तो उसको ब्याज के साथ चुकाना भी पड़ता है। लेकिन अगर दस हज़ार लोग मिलकर सिर्फ दस दस रुपया देंगे तो एक लाख रुपया बड़ी आसानी से हो जाएंगे। इसमें देने वाले को परेशानी भी नहीं होती और ज़रूरियातमंद को मदद भी मिल जाती है। तो दोस्तों इसे कहते हैं क्राउड फंडिंग, जहां पर एक साथ बहुत सारे लोग मिलकर किसी भी काम के लिए मदद करते हैं। लेकिन दोस्तों अब आपके दिमाग में एक सवाल आता होगा कि इतने सारे लोग लाए कहाँ से जो मदद कर सके। तो आज के वीडियो में हम ऐसे एक प्लेटफॉर्म के बारे में बताने वाले हैं जहां पर हजार नहीं बल्कि लाखों डोनर है जो जरूरियातमंद लोगों की मदद करता है। और दोस्तों हम जिस प्लेटफॉर्म के बारे में बताने की बात कर रहे हैं उसका नाम है ketto ऑर्गेनाइजेशन। दोस्तों ketto ऑर्गेनाइजेशन भारत का सबसे बड़ा ट्रस्टेड crowdfunding ऑर्गेनाइजेशन है, जहां पर अभी तक लाखों लोगों को मदद मिली है। और ketto की मदद से आप भी अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने रिश्तेदार के लिए, अपने फ्रेंड के लिए और अपने फ्रेंड की फैमिली के लिए फ्री में करोड़ों रुपयों की मदद ले सकते हो। उसके लिए आपको सिर्फ ketto की ऑफिशियल वेबसाइट पर अपनी प्रोफाइल क्रिएट करनी होगी और उसमें अपनी जेन्युइन प्रॉब्लम शेयर करनी होगी। तो प्रोफाइल कैसे क्रिएट होती है वो इसी वीडियो में हम आगे बताने वाले हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना, क्योंकि मुसीबत के समय में यह प्लेटफॉर्म बहुत ही काम आने वाला है, इसीलिए इनके बारे में सारी जानकारी होनी बहुत ही जरूरी है। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दे, जिससे हमारे हर आने वाली नई वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों देखते हैं ketto ऑर्गेनाइजेशन में प्रोफाइल कैसे क्रिएट करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले अपने पीसी या मोबाइल में गूगल या क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और यहाँ पर सर्च करना है ketto dot O R G. तो सबसे पहला ही जो रिजल्ट दिखेगा ketto dot O R G, उस पर सिंपली क्लिक कर देना है। तो आपके सामने ketto की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी जो कुछ इस तरह दिखेगी। दोस्तों अगर आप मोबाइल का यूज़ कर रहे हो तो इससे पहले डेस्कटॉप मोड पर कर लेना है ताकि सभी चीज़ें अच्छी तरह से दिखे।
दोस्तों इस प्लेटफॉर्म की अच्छी बात यह है कि यहाँ पर प्लेटफॉर्म फीस जीरो है, यानी कि यहाँ पर कोई ट्रांजैक्शन या विड्रॉ करने के लिए कोई भी चार्ज देना नहीं पड़ता। यहाँ पर आप देख सकते हो पंचावन लाख से भी ज़्यादा डोनर्स है और दो लाख से भी ज़्यादा फाउंडर्स है। यहाँ पर थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे, जिन लोगों ने यहाँ पर प्रोफाइल बना के रखी उन सभी लोगों की प्रोफाइल दिखेगी। आपके भी प्रोफाइल तैयार हो जाने के बाद ऐसे ही कुछ दिखने वाली है। ऐसे ही आपके बारे में सारी डिटेल दी जाएगी। यहाँ पर टोटल फंड दिखेगा कि कितने फंड की ज़रूरत है, उनमें से कितने फंड रिसीव हुए यहाँ पर दिखेगा, यहाँ पर दिन दिखेगा और यहाँ पर सपोर्टर दिखेगा कि कितने लोगों ने सपोर्ट किया है आपकी प्रोफाइल को। ऐसे ही यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारी प्रोफाइल बनी हुई है। उसके नीचे यहाँ पर स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ पर आप सिंपल थ्री स्टेप में अपना फाउंड रेजर स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ पर तीनों स्टेप बताया है, उसमें से यहाँ पर पहले में बताया है कि आप अपने बारे में डिटेल बताया है कि आपको क्यों पैसों की ज़रूरत है। और दूसरे स्टेप में यहाँ पर बताया गया है कि अपने प्रोफाइल को अपने मित्रों और परिवारों के साथ शेयर करें। और तीसरे स्टेप में आपको यहाँ पर जो धन मिलेगा उसे बिना परेशानी के साथ अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हो। और थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पर दिखेगा कि आप कौन से कौन से सिचुएशन के लिए फंड राइज कर सकते हो। तो यहाँ पर बताया गया है medical emergency के लिए, मेमोरियल के लिए, अपने चिल्ड्रन के लिए, अपने एजुकेशन के लिए भी आप यहाँ पर फंड राइज कर सकते हो। उसके अलावा एनिमल के लिए भी आप यहाँ से फंड राइज कर सकते हो और कोई अदर सिचुएशन के लिए भी यहाँ पर फंड राइज कर सकते हो। उसके नीचे यहाँ पर और भी डिटेल मिल जाएगी आपको, आप चाहे तो पढ़ सकते हो। तो दोस्तों अब यहाँ पर अपनी प्रोफाइल बनानी है तो उसके लिए यहाँ पर ऊपर आ जाना है और यहाँ पर start of fundraiser for free पर क्लिक करना है। जैसे ही उस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा जो कुछ इस तरह दिखेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले अपना पर्पस क्या है वो सिलेक्ट करना है कि कौन से पर्पस के लिए हमें फंड चाहिए। तो सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने तीन पर्पस आ जाएंगे। पहला है मेडिकल ट्रीटमेंट, दूसरा है एन जी ओ या चैरिटी। एन जी ओ या चैरिटी में आप कोई एन जी ओ चला रहे हो वहाँ पर फंड की ज़रूरत है तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हो। और तीसरा है अदर कॉज, यानी कि अगर आप एजुकेशन के लिए फंड इकट्ठा करना चाहते हो तो आप अदर चूज करके कर सकते हो। तो अभी हमें यहाँ पर मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए फंड की ज़रूरत है तो हम मेडिकल ट्रीटमेंट चूज करेंगे। उसके बाद नीचे यहाँ पर अपना नाम एंटर करना है, ईमेल एड्रेस एंटर करना है, यहाँ पर अपना एक पासवर्ड क्रिएट करना है और यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और उसके बाद नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपने जो मोबाइल नंबर दिया है उस पर एक ओ टी पी आएगा, वो यहाँ पर एंटर करना है और उसके बाद फिर से नेक्स्ट करना है। तो अब कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ पर अपने बारे में और जानकारी पूछी जाएगी। तो यहाँ पर सबसे पहले ऊपर अपना पर्पस दिखेगा, आप चाहे तो यहाँ से उसे चेंज कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको कितने फंड की ज़रूरत है वो एंटर करना है। तो आप यहाँ पर मिनिमम दो हज़ार रुपये और मैक्सिमम आपको जितने फंड की ज़रूरत है उतना ऐड कर सकते हो। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको बताना है कि पेशेंट कौन है। तो यहाँ पर सिलेक्ट करना है कि क्या आप खुद पेशेंट है, क्या अपने फादर है, मदर है, ग्रैंड फादर है, ग्रैंड मदर है, हस्बैंड है, वाइफ है, सन है, डॉटर है, ट्विंस है, ग्रैंड सन है, ग्रैंड डॉटर है, ब्रदर है, सिस्टर है, या अपने फ्रेंड है कि फ्रेंड की कोई फैमिली है, अंकल है, आंटी है। इनमें से जो भी हो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे यहाँ पर ये पूछ रहा है कि आपको ketto के बारे में कहाँ से पता चला। तो यहाँ पर फेसबुक है, ट्विटर है, यूट्यूब है, बैनर है, डॉक्टर ने रिकमेंड किया है या किसी हॉस्पिटल स्टाफ ने रिकमेंड किया, जो भी हो यहाँ से आप चूज कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर पेशेंट का फोटो या वीडियो अपलोड कर सकते हो। हालांकि ये ऑप्शनल है, आप यहाँ पर फोटो या वीडियो ना लगाओ फिर भी चलेगा। लेकिन यहाँ पर ये बता रहे हैं कि अगर आप फोटो या वीडियो लगाओगे तो आपको फंड मिलने का चांस बढ़ जाता है।
तो आपको पेशेंट का यहाँ पर कोई भी फोटो या वीडियो लगा लेना चाहिए जिससे फंड देने वाले को एक भरोसा मिल जाए। तो हमने शुरुआत में जैसे पहले प्रोफाइल देखी थी वैसा ही कोई फोटो या वीडियो अपलोड कर लेना है और उसके बाद नीचे सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो अब कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ पर पेशेंट के बारे में सारी डिटेल पूछी जाएगी। तो यहाँ पर सबसे पहले पेशेंट का नेम एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर पेशेंट की एज एंटर करनी है। यहाँ पर पेशेंट का मोबाइल नंबर एंटर करना है। यहाँ पर पेशेंट को कौन सी बीमारी है वो एंटर करनी है। यहाँ पर हॉस्पिटलिटी स्टेटमेंट देना है। यहाँ पर यह सिलेक्ट करना है कि पेशेंट अभी हॉस्पिटल में है, हॉस्पिटल ले जाने की ज़रूरत नहीं है, हाल ही में हॉस्पिटल से छुट्टी मिली है या बहुत ही जल्द हॉस्पिटल में भर्ती होने वाला है। तो इनमें से जो भी पेशेंट की सिचुएशन वो सिलेक्ट करनी है और उसके बाद यहाँ पर नीचे हॉस्पिटल का नाम एंटर करना है और यहाँ पर अपनी सिटी एंटर करनी है। उसके बाद नीचे यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू करना है। तो अब कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। तो दोस्तों इस वाले पेज में आपकी पेशेंट की और अपनी सारी डिटेल के अनुसार ketto ने अपनी तरफ से एक स्टोरी बना के दे दी है। ये स्टोरी अपनी प्रोफाइल लाइव होने के बाद सभी फाउंडर को दिखेगी। तो यहाँ पर आप इसे पढ़ सकते हो और कुछ चेंज करना चाहे तो अपनी तरफ से कर सकते हो। यहाँ से कोई मेडिकल डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहे तो भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर नीचे आ जाना है और सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करोगे तो आपकी प्रोफाइल कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ पर आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि congratulation your fundraiser is live. तो दोस्तों यहाँ पर हमने मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए ये प्रोफाइल बनाई है, इसलिए ये प्रोफाइल डायरेक्ट लाइव हो चुकी है। अन्यथा किसी और पर्पज़ के लिए हम प्रोफाइल बनाते तो पहले अंडर रिव्यू में जाती, उसके बाद ketto के स्टाफ अपनी प्रोफाइल को वेरिफिकेशन करते, उसके बाद ही लाइव करेगा। तब यहाँ पर अपनी प्रोफाइल व्हाट्सएप पर शेयर कर सकते हो और फंड मंगवा सकते हो। तो जितना हो सके उतना ज़्यादा शेयर करोगे उतना फंड आएगा। तो दोस्तों यहाँ से इस विंडो को क्लोज करना है। तो कुछ इस तरह से यहाँ पर आपकी प्रोफाइल दिखेगी। तो यहाँ पर अपनी प्रोफाइल को एडिट करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो। यहाँ पर अपने प्रोफाइल में जो इमेज या वीडियो लगाया होगा वो दिखेगा। यहाँ पर कंट्रीब्यूट now का ऑप्शन मिलेगा, तो जो भी लोग यहाँ पर फंड देना चाहते हो यहाँ से दे सकते हैं। यहाँ पर सारे पेमेंट का ऑप्शन दिया है, वहाँ से वो पेमेंट कर सकेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको कितना फंड मिला है वो दिखेगा और यहाँ पर आपके फंड की लिमिट कितनी है वो दिखेगी। उसके बाद अबाउट में आपको वो स्टोरी दिखेगी जो ketto ने हमें बना के दी थी। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे तो अपडेट दिखेगा और यहाँ पर कमेंट में जिन लोगों ने कमेंट किए वो दिखेगी। उसके बाद यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो donation मेथड दिखेगा। ये सारी डिटेल ketto पे लाइव हो चुकी है। तो जो भी लोग ketto में विजिट करेंगे या फंड करेंगे उसको अब ये सारी प्रोफाइल दिखेगी। तो दोस्तों अब यहाँ पर आपको अपने प्रोफाइल को वेरिफिकेशन करना होगा, जिसके लिए यहाँ पर बताया गया है कि अगर आप अपना प्रोफाइल वेरिफिकेशन नहीं कराओगे तो सात दिन के अंदर आपका प्रोफाइल डिलीट हो जाएगा। तो यानी कि सात दिन के अंदर आपने प्रोफाइल वेरिफिकेशन नहीं किया तो आपको यहाँ पर जो फंड मिलेगा उसे आप अपने बैंक अकाउंट में नहीं ले सकोगे। तो प्रोफाइल वेरिफिकेशन करने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कंप्लीट वेरिफिकेशन now, तो सिंपली उस पर क्लिक करना है। तो कुछ इस तरह से आपके सामने एक टू do list आएगा। तो यहाँ पर बताया गया है कि वेरिफिकेशन के लिए आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे कि यहाँ पर अपने पेशेंट की मेडिकल डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, अपने आधार कार्ड अपलोड करना पड़ेगा और अपनी पर्सनल डिटेल देनी पड़ेगी।
तो इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है और यहाँ पर ये सारी डिटेल एंटर करनी है। तो यहाँ पर सबसे पहले कंप्लीट और के वाई सी में कंप्लीट now पर क्लिक करके के वाई सी डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और उसके बाद नीचे यहाँ पर अपलोड मेडिकल डॉक्यूमेंट में अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करके पेशेंट के मेडिकल के डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। तो दोस्तों अगर आपको कुछ समझ में ना आ रहा हो कि कैसे के वाई सी अप्रूवल कराना है तो यहाँ पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर डेली के व्यू दिखेंगे, यहाँ पर आपके प्रोफाइल को कितने लोगों ने सपोर्ट किया वो दिखेगा और यहाँ पर टोटल डोनर्स दिखेंगे, यहाँ पर टोटल अमाउंट दिखेगी कि अभी तक कितना फंड इकट्ठा हुआ है। तो जब यहाँ पर आपका फंड इकट्ठा हो जाए तो उसके अपने बैंक अकाउंट पे लेने के लिए यहाँ पर साइड में आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिखेंगे,
उसमें से विड्रॉ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है।
तो कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ से आप अपने अमाउंट को विड्रॉ कर सकते हो। अमाउंट विड्रॉल करने के लिए यहाँ पर विड्रॉल प्रोसेस दी गई है। तो यहाँ पर टोटल फोर स्टेप में बताया गया है कि यहाँ से आप अमाउंट कैसे विड्रॉल कर सकते हो। तो फर्स्ट स्टेप में यहाँ पर बताया गया है कि आपको बेनिफिशियरी डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, जिसमें आपको पान कार्ड अपलोड करना होगा, एड्रेस प्रूफ अपलोड करना होगा और बैंक डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। उसके बाद दूसरे स्टेप में बताया गया है कि ketto आपके डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन करेगा और वेरीफाई हो जाने के बाद तीसरे स्टेप में बताया गया है कि आपकी विड्रॉ रिक्वेस्ट सेंड कर दी जाएगी, आपके बैंक अकाउंट में अमाउंट पहुंच जाएगी।
और फोर्थ स्टेप में।
तो यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट नंबर एंटर करना है और एड बेनिफिशियरी डॉक्यूमेंट पर क्लिक करके सारा डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और उसके बाद आपके अमाउंट बैंक अकाउंट में विड्रॉ कर सकोगे। तो दोस्तों यहाँ पर प्रोफाइल वेरिफिकेशन के लिए सारे डॉक्यूमेंट अपलोड कर दोगे तो आपको एक दो दिन में ketto के स्टाफ मेंबर कॉल करेंगे और आपकी सारी डिटेल जानेंगे और आप उसे सारी डिटेल दे देते हो तो आपका वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। तो ही यहाँ पर आपका प्रोफाइल लाइव रहेगा और आप फंड राइज कर सकते हो, अन्यथा आपका प्रोफाइल यहाँ से डिलीट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इसीलिए यहाँ पर आपको सारी जानकारी सही डालनी ज़रूरी है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दे। इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे कि ज़रूरतमंद लोगों को मदद मिल सके। और दोस्तों आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि इसी तरह के कंटेंट हम इस चैनल में लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों अब मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।